अस्सलाम कैसे हो ऑल मेंबर? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से ही होंगे, जहाँ भी होंगे। तो मैंने सोचा चलें अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर देता हूँ। अभी आप देखें उसने दो बार स्मॉल और फिर बिग फिर स्मॉल, सही है। अभी डबल को वो लॉन्ग उठा सकता है, ठीक है, मतलब तीन बार उसने डबल दिया है, अभी चौथी बार भी वो डबल लगा सकता है। लेकिन अगर डबल लगाता है तो दूसरी तरफ बिग के चांसेस हैं, सही है। अभी यहाँ पे हम बिग पे लगा देते हैं, फ़र्ज़ करो चार टी एक्स, ये हम देखते हैं इसका क्या बनता है। जो ट्रेड समझने वाली होती है ना, सारी आप ट्रेड समझा करें रिकॉर्ड पे जाके कि वो किस तरह ट्रेड दे रहा है, सही है। ज़्यादा से ज़्यादा वो ज़्यादा दो स्टेप या तीन स्टेप सेम देता है, फिर वो ट्रेंड को चेंज कर देता है, सही है। अभी देखें वो स्मॉल पे ही आ गया, अभी नीचे दो दफ़ा स्मॉल और फिर उसने बिग एक दफ़ा दिया, फिर दो दफ़ा स्मॉल, सही है। अभी देखें दूसरी तरफ वो सिंगल नहीं लेके जा रहा, डबल को ही लेके जा रहा है। यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने स्मॉल पे ही रिस्क लेना है। क्यों? क्योंकि दो दफ़ा नीचे स्मॉल दिया, दो दफ़ा इस दफ़ा दिया इसने, यहाँ पे आप स्मॉल पे ही ट्रेड लें। हमने कितने चार टी एक्स लगाए थे, हम अब स्मॉल पे लगाते हैं आठ टी एक्स। क्यों? क्योंकि ये देखें यहाँ पे वो दो दफ़ा स्मॉल, फिर एक दफ़ा बिग, फिर दो दफ़ा स्मॉल, एक दफ़ा बिग, ऐसे नहीं करता, ठीक है। बाज़ मेंबर ऐसे सोचते हैं, ऐसे करता भी होगा तो दो से तीन स्टेप वो ऊपर नहीं जाता। यहाँ पे हमने स्मॉल पे ट्रेड ली है, अभी देखते हैं वो सेम लेके जाता है ट्रेंड को या ऑपोजिट जाता है। ये देखें यहाँ पे उसने क्या किया है, उसने सेम लेके गया है ट्रेंड को, सही है। अभी आपने क्या करना है, अभी देखें डबल को वो नहीं छोड़ रहा, दूसरी तरफ दो बार स्मॉल, एक दफ़ा बिग, फिर दो दफ़ा स्मॉल, फिर एक दफ़ा बिग। अभी वो इधर वाला जो स्मॉल बिग है उसका ट्रेंड भी हिला सकता है और दूसरी तरफ सिंगल भी ले सकता है, ठीक है। लेकिन आप डबल वाला जो लाइन है ना उसको बिल्कुल ना पिक करें, क्योंकि यहाँ पे मेंबर्स क्या करते हैं, सिंगल पे कर करके अपना सारा लॉस कर देते हैं। हमने आठ टी आर एक्स लगाए थे, हम अब लेना है सोलह टी आर एक्स, हमने अब लेना है सोलह टी आर एक्स। अभी एक दफ़ा बिग, अभी आपने क्या करना है, अभी आप बिग पे ही ट्रेड लें, कितने, सोलह टी आर एक्स की, उसके ऑपोजिट आपने नहीं जाना, सही है। अभी वेट करें, दो दफ़ा उसने स्मॉल, एक दफ़ा बिग, दो दफ़ा स्मॉल, एक दफ़ा बिग, लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है कि वो बिग ज़रूर लगाएगा।
क्योंकि वो ट्रेंड चेंज करेगा, वो उसने ट्रेंड चेंज करना ही है, ठीक है, जब भी करे। अभी वो देखो ट्रेंड चेंज कर गया, आपके सामने है, थोड़ा स्टेप दूसरी या तीसरे स्टेप तक गेम जाता है, लेकिन समझने वाली ये बात है जो मैंने समझाई है। ये देखें यहाँ पे मैं नीचे देखें ट्रेड कर रहा था, ये अभी जो कर रहा था, ये देखें दो लॉस हुए, ठीक है, आ, फिर मैंने क्या किया, ये स्टेप थ्री बिग विन हुए। इसी तरह ये दो स्मॉल पे लिए थे मैंने, ये दोनों लॉस हुए, उसके बाद ये बिग विन हुए। ये इसका थोड़ा ट्रेंड होता है, पता क्या करते हैं मेंबर्स, सारे ऐसे ही करते हैं। ये देखे दो दफ़ा स्मॉल, एक दफ़ा बिग, दो दफ़ा स्मॉल, एक दफ़ा बिग लगाएगा। फिर यहाँ पे लोग क्या करते हैं, स्मॉल पे बड़ी ट्रेड रख के सारा लॉस कर देते हैं। मैंने कहा कि दूसरी तरफ आप डबल को ना छेड़ो। अभी यहाँ पे बिग दो दफ़ा दिया है, बिग तीसरी दफ़ा भी वो दे सकता है। अभी मेरे ख्याल में बिग ही आएगा। लोग क्या करते हैं कि हो सकता है कि दो दफ़ा स्मॉल आया है तो अभी दो दफ़ा बिग गया है तो अभी स्मॉल आ जाएगा, लेकिन वो ट्रेंड चेंज नहीं करता। ये देखें उसने फिर बिग दी है, आप देख रहे हो उसने फिर बिग दी है। तो ये चीज़ होती है आ, समझने की, करने की, ठीक है। आ, तो अभी ये देखें, अभी मैंने ये वाला जो सेशन विन किया है, ये वाला बिग वाला आपने देख लिया है। अभी आप देख लें कि उसने क्या ट्रेंड चलाया है। अभी वो दो दफ़ा बिग, दो दफ़ा स्मॉल, दो दफ़ा बिग, नीचे दो दफ़ा बिग दिया है उसने, सही है। और फिर ऊपर एक दफ़ा स्मॉल दे दिया है। यहाँ पे मेंबर क्या करते हैं, यहाँ पे मेंबर फिर स्मॉल पे ट्रेड लेते हैं, जो कि नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि वो स्टेप चेंज कर देता है। जब स्टेप चेंज करता है तो यहाँ पे आप मेरे ख्याल से दो स्मॉल नहीं लगाएगा, वो नीचे बेशक लगाए हैं उसने, लेकिन दो स्मॉल वो नहीं लगाएगा। मैं यहाँ पे बिग पे ट्रेड ले रहा हूँ, पाँच टी आर एक्स की, सॉरी टाइम गुजर गया, लेकिन मैं बिग पे ही ट्रेड लेने वाला था। बाकी देखते हैं कि इसका क्या होता है। गेम थोड़ा चार पाँच स्टेप तक जाती है, लेकिन ये है कि आप ज़्यादा विन विन के चांसेस होते हैं, सही है। इसमें लॉस, ये देखें, ये आपके सामने नज़रों के सामने यही ट्रिक है और इसी ट्रिक से मैं विन कर रहा हूँ। आप ये देख लें, यहाँ पे आया करें क्लोज ट्रेड पे, आप देखें मैंने आपको बोला है कि डबल वाली लाइन को आपने हाथ भी नहीं लगाना। अगर यहाँ पे आप देखें, अगर आपके पास यहाँ पे अमाउंट बड़ी है, ठीक है, आपके पास अमाउंट बड़ी है तो आप देखें तीन छः और दो आठ, आठ दफ़ा डबल आ गया है, लेकिन ये पंद्रह बार भी आ जाता है, यहाँ पे मेंबर लॉस कर देते हैं। अभी दूसरी तरफ मैंने आपको बताया था कि वो दो दफ़ा स्मॉल, दो दफ़ा बिग, अब मेंबर क्या करते हैं, फिर यहाँ पे दो दफ़ा स्मॉल लगा देते हैं। अभी दूसरी तरफ वो देखें उसने बिग लगा दिया, वो ट्रेंड चेंज कर देता है। अभी मेरे ख्याल में वो नीचे दो दफ़ा बिग लगाया है, लेकिन वो यहाँ पे स्मॉल की ट्रेड लेगा, ठीक है। आप देख लें कि वो किस पे ट्रेड लेता है, टाइम तो गुजर गया होगा, मेरे ख्याल में वो स्मॉल की ट्रेड लेगा।
क्योंकि वो चेंज करता है, सही है। मेंबर हम क्या करते हैं, हम सेम ट्रेड ले लेके सेम ट्रेड ले लेके सारा लॉस कर देते हैं, सही है। अभी ये देखें दूसरी तरफ उसने कितनी बार एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार डबल आया था। यहाँ से आप रिस्क भी ले सकते हैं, ठीक है, सिंगल का अगर लेना चाहें, अगर आपके पास बड़ी अमाउंट हो। और अगर बड़ी अमाउंट नहीं हो तो यहाँ पे देखें अभी उसने दो बार बिग नीचे दिए, फिर एक दफ़ा स्मॉल दिए, फिर दो दफ़ा बिग दिए। अभी यहाँ पे क्या करते हैं मेंबर, यहाँ पे मेंबर ये करते हैं कि नीचे दो दफ़ा बिग दिया है तो अभी भी दो दफ़ा बिग दे दिया है तो अभी ये स्मॉल देगा, लेकिन नहीं, वो यहाँ पे बिग की ट्रेड अलग फिर लगा देता है। मतलब फ़र्ज़ करो मैंने यहाँ पे बिग पे मैं पाँच टीरेक्स लगाता हूँ, सही है। ये देखें इस ट्रेड का थोड़ा वेट करते हैं, सही है। मेरा जो एक्सपीरियंस है खुद का, वो मैं यही कहता हूँ कि बिग के ज़्यादा चांसेस हैं और स्मॉल के कम चांसेस हैं, सही है। बाकी देखते हैं कि वो क्या करते हैं। ये देख लें, मेरे ख्याल में बिग ही आया है, I think के बिग आया है, बाकी देखते हैं। ये देखिए आपकी नज़रों के सामने ट्रिक वर्क कर रही है। यहाँ पे मेंबर धोखा खाते हैं, वो ये देखते हैं, देखो अगर पीरियड नंबर ये पॉइंट पचपन वाला देख लें, एक दफ़ा बिक गया है, ऊपर पॉइंट अड़तालीस वाला बिक गया है, सही है। फिर ऊपर से एक दफ़ा स्मॉल दिया है। यहाँ पे मेंबर क्या करते हैं कि दो दफ़ा उसने ऊपर बिग दे दी है तो यहाँ पे वो स्मॉल देगा। यहाँ पे मेंबर लॉस करते हैं स्टेप, फिर उसी वजह से उनको लॉस हो जाता है। तो यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे आप सेम ट्रेड बिग पे ही लो, क्योंकि वो ट्रेंड चेंज कर देता है, ठीक है, ट्रेंड वो चेंज करता है। यही ट्रिक है, इसी ट्रिक से मैं विन कर रहा हूँ। देख लें आपके सामने चार सौ छप्पन टी आर एक्स मैंने विन कर लिए हैं, सही है। अभी अभी वो अभी स्मॉल का लगा सकते हैं, लेकिन ये है कि जब आप ज़्यादा स्टेप बड़े कर लेते हो तो फिर वो मुसलसल लॉस करवाता है। बेशक ये देखें, ये देखें आप मेरी ट्रिक देखें, यहाँ पे वो स्मॉल लगा सकता है। मैंने आपको बोला क्यों, क्योंकि अगर आप नीचे स्मॉल लेते हैं ना, जहाँ पे ये वाला पीरियड नंबर समझ लें एंड पे 420 है ना, यहाँ पे अगर आप स्मॉल लेते तो ऊपर वाला उसने, आप अगर बिग पे लेते तो उसने स्मॉल लगाना था, अगर आप स्मॉल पे लेते तो उसने बिग लगाना था। क्यों? क्योंकि वो स्टेज बड़ी पे ले जाता है, जिस वजह से बंदा लॉस कर जाता है। तो ये ट्रिक इसकी सबसे बेस्ट है जो मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, इसी ट्रिक से मैं अर्न कर रहा हूँ, बिल्कुल इसी ट्रिक से अर्न कर रहा हूँ और कोई ट्रिक नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। अभी आप देख लें नीचे उसने एक दफ़ा स्मॉल लगाया है, सही है। अभी स्मॉल, अभी मेरे ख्याल में आपको बिग का ज़्यादा ट्रेंड बिग का ही लेके जाएगा, सही है, आ, क्योंकि अभी वो स्मॉल पे स्मॉल नहीं लगा सकता। क्यों? क्योंकि अभी वो आ, बिग उसने तीन बार लगाया है, एक दफ़ा स्मॉल, और अभी मेरे ख्याल में बिग ही आएगा।
जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, हो सकता है स्मॉल भी आ जाए, लेकिन बंदा इस तरह दूसरी तीसरी स्टेप पे विन कर जाता है, सही है। अभी दूसरे तीसरे स्टेप पे बंदा इस तरह विन कर जाता है, थोड़ा गेम घुमाती है लेकिन बंदा विन कर जाता है अगर बंदा फुल एक्सपीरियंस के साथ इसको खेले, सही है। बाकी विड्रावल प्रोसेस और ये वो चीज़ें वो तो आप खुद सबको पता है, सही है, और वो बताने की भी मेरे ख्याल में भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मैंने ये इसी ट्रिक से चार सौ छप्पन टी आर एक्स अर्न कर लिए हैं, सही है। बाकी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।